हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to Manraj classes. आज की डेट है 7 जुलाई 2022। तो देख लेते हैं कौन कौन से current affairs हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हमारा पहला करंट अफेयर होगा यहाँ पे NairobiFlies के बारे में, इसे जानेंगे क्या है। दूसरा आर्टिकल होगा TiHAN प्रोजेक्ट के बारे में। तीसरा होगा SingleCrystallineScandiumNitride के बारे में। चौथा BanniGrassland और पांचवा आपका होगा एंथ्राक्स डिसीज के बारे में जो कि अभी केरला में फैल रही है। तो क्या है ये, इनके बारे में जानते हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला आर्टिकल NairobiFlies के बारे में। देखिए फ्लाइज एक तरह की मक्खी, एक तरह का कीड़ा टाइप है जो आप पिक्चर में यहाँ पर देख रहे होंगे, इसको ही बोलते हैं NairobiFlies. नैरोबी क्यों नाम पड़ा इसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं क्यों न्यूज में आया। देखो अभी क्या हुआ है कि इस फ्लाइज के काटने से ईस्ट सिक्किम में कुछ स्टूडेंट, लगभग 100 स्टूडेंट को स्किन डिसीजेज हो गई है, स्किन की बीमारी हो गई है। तो इस फ्लाइज के काटने से, इस टाइप की मक्खी के काटने से इस डिसीज हो गई। तो ये आपका मैप है सिक्किम का। तो ईस्ट सिक्किम वाला ये रहा पोर्शन। तो ईस्ट सिक्किम में जो भी स्टूडेंट है उनको ये बीमारी होगी फ्लाइज के काटने। जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे होगे, अगर ये फ्लाइट इन्फेक्टेड कर देती है किसी भी पर्सन को तो इस तरह का आपका स्किन पे लेजन्स हो जाते हैं, ठीक है, यानी कि आपका घाव हो जाते हैं। लीजन्स बोलते हैं घाव को, जो यहाँ पर भी आपका क्या नाम देखने को मिलेगा पिक्चर में, ये घाव हो जाता है, इस टाइप का इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। इसमें खुजली लगती है, दर्द होता है, पेन होता है, ठीक है। तो इस टाइप का आपका ये बीमारी होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब NairobiFlies के बारे में जान लेते हैं ये क्या है। देखिए ईस्ट अफ्रीका की आपकी नेटिव स्पीसीज है, ठीक है, ईस्ट अफ्रीका की स्पीसीज है, ये इंसेक्ट है ईस्ट अफ्रीका का, ठीक है। जो NairobiFlies है इसको कैनियन फ्लाइज के बारे नाम से भी जानते हैं, इसको आप ड्रैगन बग्स भी बोल सकते हैं। बग्स एक तरह की फ्लाइज होती है, एक तरह की मक्खी, एक तरह की छोटी सी जो आपकी बाइट्स होती है वो है। तो इनको आप कैनियन फ्लाइज, ड्रैगन बग्स या आपके NairobiFlies के नाम से जानते हैं। ये छोटी होती है साइज में, ठीक है, बीटल लाइक इनकी स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। अगर इनके कलर की बात करें तो इसका ब्लैक कलर और ऑरेंज कलर होता है, ठीक है। अगर हम कलर की बात करते हैं ब्लैक और ऑरेंज कलर में पाई जाती है, ठीक है, मतलब ब्लैक और ऑरेंज कलर से ये मिलकर थोड़ा बनी होती है। इनकी ये पिक में भी आप देख सकते हो, ठीक है। अब इनकी दो टाइप की स्पीसीज होती है, एक तो पेडरस एक्जिमस, ठीक है, एक दूसरा है पेडरस सेबियस, ठीक है। ये दो टाइप की स्पीसीज है। स्पीसीज की जनरली नाम नहीं पूछे जाते किसी भी एग्जाम में, अगर पूछ लिए जाते हैं इन केस तो आपको बस जस्ट पता होना चाहिए, क्योंकि मैं नाम जो आपके साइंटिफिक नेम होते हैं इसलिए लिखता हूँ क्योंकि जनरली पूछे नहीं जाते। अगर पूछ भी लिए जाते हैं किसी भी एग्जाम में, जनरली हम UPSC की तैयारी या स्टेट सिविल सर्विस की तैयारी के लिए पढ़ रहे हैं, उनमें तो उतना नहीं देखने को मिलता, मगर किसी और दूसरे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं तो आपको बस एक पढ़ने मात्र से ही ये काम हो जाएगा, क्योंकि वहां पर थोड़ा ध्यान आना जरूरी है। ठीक है, कलर के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब ये मिलती कहाँ पे, जहाँ पे ज्यादा रेनफॉल होता है, जहाँ पे ज्यादा बारिश होती है वहां पे मिलते हैं। तो अभी सिक्किम में ज्यादा बारिश देखने को मिली, ऐसी इंसिडेंट मिली कि वहां पे सिक्किम में ज्यादा बारिश देखने को मिली, तो इसलिए इसका वहां पे जन्म हो गया। और जन्म होने से मतलब वहां पे पैदा हो गई, और पैदा होने से वहां के जो स्टूडेंट्स को ऐसा देखने को मिला, स्टूडेंट नहीं मतलब यूथ कहिए, यूथ में देखने को मिला, तो उन्होंने इसको काट लिया और इस तरह के घाव आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, और ये जो आपकी ब्राइट लाइट्स होती है, जो आपकी एलईडीज होती है, उनकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होता है। जब आपने देखा होगा जनरली आपके आसपास भी देखा होगा कि अपने घरों में जब आप बारिश के मौसम में जब आपका बारिश होता है, मानसून सीजन आता है, तो जो आपके एलईडी बल्ब लगे होते हैं या येलो बल्ब लगे होते हैं, जो टंगस्टन बल्ब होते हैं आपके 100 वाट का या 20 वाट का, जितनी वाट का आपका है, तो उस पर आपकी ये लाइट पे को अट्रैक्ट होते हैं। तो ये इतने सारे जो आपकी ये क्या नाम इंसेक्ट्स होते हैं, ये अट्रैक्ट होते हैं। तो जाहिर सी बात है ये अनहाइजीनिक भी है और इन सब में बचना चाहिए। कौन सा इंसेक्ट आपको क्या बीमारी देके चला जाएगा आज के टाइम में कुछ कह नहीं सकते, तो इसलिए बचना बहुत जरूरी है, रोकथाम बहुत जरूरी है। अब इसके आउटब्रेक की बात करें कि क्या ये ऐसा इंडिया में ही देखने को मिल रहा है या और भी कहीं पहले दूसरी किसी कंट्रीज में देखने को मिला है। जी हाँ, बिल्कुल देखने को मिला है। पहले केनिया में देखने को मिला था, इसका बहुत ज़्यादा आउटब्रेक यानी कि फैलाव देखने को मिला। ईस्टर्न अफ्रीका का जो पार्ट है केनिया, देखिए यहाँ पे मैप दिया हुआ है कि ये ईस्टर्न अफ्रीका में आपका सूडान आ गया, ठीक है, इथोपिया आ गया, इरिट्रिया आ गया, ठीक है, और जिबूती आ गया, सोमालिया, केनिया, तंजानिया, ठीक है, ये सब, उगांडा, साउथ सूडान, ये सब आते हैं आपके। तो ये जो पोर्शन आपका इरिट्रिया, जिबूती, सोमालिया, इथोपिया, ये आपका मिलके क्या बनाता है, हमने कुछ दिन पहले आर्टिकल डिस्कस किया था, ये आपका होता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका। ठीक है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बिल्कुल बाउंड्री से मिलता है केनिया, ये वाला पार्ट जो आपका है केनियन पार्ट है, यानी केनिया है। तो यहाँ पे पहले देखने को मिला था 1998 में बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी केनिया में, जिससे कि ये स्पीसीज वहाँ पे पैदा हो गई और पैदा होने से वहाँ के लोगों को इसने इन्फेक्ट कर दिया, इससे काफ़ी मौतें भी हुई। तो ये काफ़ी खतरनाक साबित हो सकती है अगर इसकी सही टाइम पे रोकथाम ना की गई तो, या ना की जाए, ना सावधानी बरती गई तो। ठीक है, और ऐसा नहीं कि अफ्रीका में, इंडिया में अभी तो देखने को मिला ही है, जापान में भी और पराग्वे में भी ये चीज़ें, ये इस टाइप की इंसेक्ट देखने को मिली है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब इसके ह्यूमन पे इफेक्ट क्या होता है, देखिए आपकी चींटी होती है, जो आपकी एंट होती है, चींटी, चींटी को आपको वैसे फॉर्मिका भी बोला जाता है। फॉर्मिका इसलिए बोला जाता है, चींटी के अंदर फॉर्मिक एसिड होता है। वो फॉर्मिक एसिड जब चींटी काटती है तो देखा होगा वहां पे आपका एक तरह से थोड़ा सा स्किन स्वेलो हो जाती है, स्वेलोड स्किन हो जाती है, यानी कि फूल जाती है वहां पर, रेड रैशेज से पड़ जाते हैं आपकी बॉडी पे, यानी कि फूल जाते हैं वहाँ रेड रैशेज से पड़ जाते हैं। जितने हिस्से में आपका वो एसिड जाता है चींटी का, तो वहाँ पे आपकी जलन क्रिएट होती है, लाल लाल हो जाता है, जलन क्रिएट हो जाती है। तो वो आपका चींटी का क्या होता है, फॉर्मिक एसिड होता है, इसलिए चींटी को फॉर्मिका बोला जाता है। इसी तरह से जो फ्लाई है इसके अंदर भी एक तरह का एसिड रहता है जिसका नाम है पेड्रिन, पेडिरिन एसिड है। ये पेड्रिन एसिड आपका इरिटेशन क्रिएट करता है स्किन में, लेजेंस क्रिएट करते हैं, यानी कि इस तरह के इनका जब आपकी बॉडी पे चोट लग जाती है जो घाव क्रिएट हो जाता है उसको लेजेंस बोलते हैं, लीजेंस बोल दो, लेजेंस बोल दो, ठीक है। अनयूजुअल मार्क्स, यानी कि इस तरह के मार्क्स देखने को नहीं मिलते नॉर्मल बॉडी पे, पर जब आपका इन्फेक्शन हो जाता है तो इस तरह का लेजेंस बहुत देखने को मिलता है, ठीक है। स्किन का कलर अलग ही हो जाता है, ठीक। तो ये सब इसके इफेक्ट, बैड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। अगला आर्टिकल हमारा TiHAN के बारे में। अब TiHAN क्या है, TiHAN इनिशिएटिव, देखिए ministry of science and technology ने एक इनिशिएटिव को इनोग्रेट किया है। ये कहाँ पे इनोग्रेशन किया गया है, आपका आईआईटी हैदराबाद में इनोग्रेशन किया गया है। उन्हीं ने ये बनाया है, उनके वहाँ के रिसर्चर्स ने मिलकर बनाया है। तो इसकी TiHAN की फुल फॉर्म है technology innovation hub on autonomous navigation, ठीक है। तो ये आपका क्या पहला ऑटोनोमस नेविगेशन फैसिलिटी है। ऑटोनोमस नेविगेशन फैसिलिटी वो फैसिलिटी होती है, एक तरह का टेस्ट बेड है। टेस्ट, पहले देखो दो वर्ड आ गए यहाँ पे, एक तो आपका आ गया टेस्ट बेड, ठीक है, दूसरा आपका ऑटोनोमस नेविगेशन फैसिलिटी। तो पहले हम टेस्ट बेड के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि एक ऐसा टेस्ट बेड वो चीज होती है जो एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे आप अपनी टेक्नोलॉजीज को आपके अपने जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जो भी आप चीजें इनिशिएटिव लेते हैं, उसको पहले आप एक तरह से प्रोटोटाइप, यानी कि आप पहले उसको एक स्मॉल लेवल पे एक उसकी टेस्टिंग कर ले, ठीक है, वो कितना कारगर है, कितना एफिशिएंट है, कितनी उसकी डिलीवरी है, कितनी एफिशिएंसी है। तो उसका अगर आपको पहले से ही पता लग जाए कि हाँ ये कारगर है, जैसे कि आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में देखते होंगे, आप उनमें से कई लोग सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम कर चुके कर रहे होंगे, तो उसमें क्या होगा कि टेस्टिंग होती है, पहले किसी भी सॉफ्टवेयर की टेस्टिंग होती है, तो टेस्टिंग होने के बाद तब उसे आपका as a final product launch किया जाता है मार्केट में कॉमर्शियल लेवल पे। तो इसी तरह से टेस्ट बेड फैसिलिटी का मतलब भी वही होता है कि आपने जो बनाया उसकी पहले से अच्छी तरह टेस्टिंग की जा सके, तो एक तरह की टेस्ट बेड फैसिलिटी की तरह वर्क करेगा। तो जो आपकी technology innovation hub on autonomous navigation है, ये जो आपकी एक तरह टेस्ट बेड फैसिलिटी है जो आईआईटी हैदराबाद में आपकी इजाद की गई है। तो अब ऑटोनोमस नेविगेशन फैसिलिटी के बारे में देखो दो चीजें होती है। एक चीज होती है कि कोई भी चीज अपनी रिमोटली वर्क करे, यानी कि आप रिमोट से किसी चीज को कंट्रोल कर रहे हो, और दूसरी चीज होती है कि आप वो बॉडी, वो कोई भी चीज जो आपने बनाया वो ऑटोमेटिकली अपना आप काम करे और नेविगेशन करे। नेविगेशन का मतलब है कि किसी चीज को एक्सप्लोर करना। जैसे कि आपका अगर मून पर आप क्या रोवर छोड़ते हो, रोवर क्या होता है कि वहां पे वो करता है, एक्सप्लोर करता है मून के सरफेस को। मून के सरफेस पे एक्सप्लोर करके वहाँ से जो उसका डस्ट पार्टिकल्स है, वहाँ पे जो सैंपल्स है उनको कलेक्ट करता है, वहाँ के एनवायरनमेंट में क्या मॉइस्चर है नहीं है, कौन कौन सी गैसेज है उसको ऑब्जर्व करता है, और जगह जगह जाके वहाँ पे कितने गड्ढे हैं, कितने क्रेटर्स है, क्या साइज है, कौन कौन से मेटल्स है उसके सरफेस पे मून के, ठीक है, वो सबको करता है। वहाँ पे पानी है नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट आपके एरियाज को, जो आपके ब्लैक स्पॉट्स है या जो आपके डीप स्पॉट्स है मून पर, उनको आपका क्या करता है, वो नेविगेट करता है, वहाँ पे जाता है, अपना आप ही उनको पहचानता है, वहाँ से सैंपल कलेक्ट करता है। तो इसी तरह से एक तरह की ये फैसिलिटी है कि जैसे आपका बैटल फील्ड है, अब बैटल फील्ड में किसी एक जीवित आदमी को उतारने से ज़्यादा अच्छा है ना वहाँ पे एक तरह का अगर मान लो रोबोट उतार दिया आपने, रोबोट को खड़ा कर दिया, तो रोबोट का अगर नुकसान भी हो जाए तो कोई जान माल की हानि नहीं होगी। तो इस तरह से एक तरह की टेस्टिंग हो जाती है कि वो कितना कारगर है। तो इसी तरह की ऑटोनॉमस नेविगेशन फैसिलिटी है कि मान लीजिए बैटल फील्ड में आपने इस चीज़ को, जो आपकी ये टेक्नोलॉजी को यूज़ करके कोई भी चीज़ हम बैटल फील्ड में उतारेंगे तो वहाँ पे बैटल फील्ड में जो भी आपकी एक्टिविटी होती है उनको परफॉर्म कर सके, इसी टाइप की आपकी फैसिलिटी है। तो ठीक है, इसके बारे में हमने जान लिया। अब ये बोला जा रहा है कि ये एक स्टेप आगे बढ़ गया है, यानी कि जो हमने इनिशिएटिव चलाया, जैसे आत्मनिर्भर भारत चलाया हुआ है, स्किल इंडिया चलाया हुआ है, डिजिटल इंडिया चलाया हुआ है, अब इनको पूरा करने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो इनिशिएटिव लेने पड़ेंगे। ऐसा तो नहीं ना कि आपने इनिशिएटिव लॉन्च कर दिए और अपना आप काम हो जाएगा और अपना इंडिया आत्मनिर्भर बन जाएगा। किसी भी चीज़ में आत्मनिर्भर बनाने के लिए ऐसी टेक्नोलॉजी ईजाद करनी पड़ेगी, डेवलप करनी पड़ेगी, जिससे कि इंडिया आत्मनिर्भर बन सके, सेल्फ सफिशिएंसी हासिल कर सके, उसके अंदर इनोवेशन इतना ज़्यादा आ सके, टेक्नोलॉजी बहुत हाई लेवल पर पहुंच सके, ग्लोबल लेवल पर हम कम्पीट कर सके, यानी कि जो कॉम्पिटिटिव स्पिरिट है अपने इंडियंस के बीच में, स्टेट्स के बीच में, वो आ सके। तो ऐसे इनिशिएटिव लॉन्च करने पड़ेंगे, उन्हें टाइम टू टाइम उनका सर्विलेंस भी करना पड़ेगा, उनको आपको फॉलो अप भी करना पड़ेगा कि कौन से स्कीम ने, कौन से इनिशिएटिव ने कितना लेवल अचीव कर लिया। ऐसी स्किल इंडिया के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट इनिशिएटिव चलाने पड़ेंगे ताकि आप अपने लोगों को, यूथ है जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है, उसको स्किलफुल बना सके, ताकि वो एक हाई लेवल का आपका टेक्नोलॉजी और इनोवेशन लेकर आ सके इंडिया में। ऐसी डिजिटल इंडिया, क्योंकि हम डिजिटल प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं जैसे कि ये है, तो इसी टाइप की ये चीज़ें जो है इसको एक तरह से हमारा एक स्टेप फॉरवर्ड लेके चली जाती है, एक स्टेप और आगे लेके चली जाती है, यानी कि इसमें एक तरह की तरक्की के एक तरह का पंख जोड़ दिया है, ये कहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब TiHAN के बारे में जान लेते हैं। देखो इसमें ऐसा नहीं है कि TiHAN ने किसी टेक्नोलॉजी, किसी एक ही डिपार्टमेंट का काम है कि भाई साइंस डिपार्टमेंट में आपका के मान लो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट इसमें लगा हुआ है या कोई एक इंस्ट्रूमेंट वाले इसमें लगा हुआ है। इसमें ये मल्टी डिसिप्लिनरी इनिशिएटिव है, यानी कि इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट एक साथ आए, उन्होंने अपना अपना अपने लेवल पर योगदान दिया। जैसे कि इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट ने अपना योगदान दिया होगा, जो भी उनका इलेक्ट्रिकल रेजीम होगा, क्राइटेरिया होगा, या जो उनकी वो होगा, क्या नाम, जो उन्हें वर्क दिया होगा भाई आपको ये करना है। ऐसी कंप्यूटर साइंस का सॉफ्टवेयर डिजाइन करना, कोड डिजाइन करना, उस तरह का ये होगा, ठीक है। मैकेनिकल का अपना जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन करना, एरोस्पेस का अपना मतलब उसमें आपकी ऐसी साइंस बताना जिससे कि जैसे आपका यहाँ पे ड्रोन है, अब ड्रोन को ऐसा नहीं ना कि भाई कोई भी बना देगा, तो उसमें एक एरोस्पेस इंजीनियरिंग भी लगती है, इंस्ट्रूमेंट इंजीनियरिंग भी लगती है, इंस्ट्रूमेंट वाले के भी काम है, और आपके फिजिकल आपके इक्विपमेंट भी चाहिए, जैसे मोटर चाहिए, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट भी लगेंगे, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस भी लगेंगे, तो सारी चीज़ें लगती है। तो जो भी आप यहाँ पे चीज़ें देख रहे हो, ये सारी चीज़ें क्या है, ये आपके मल्टी डिसिप्लिनरी आपके इनिशिएटिव है, क्योंकि एक आदमी इसको कर नहीं सकता है। तो इसी तरह का यहाँ पर बोला गया है कि मल्टी डिसिप्लिनरी इनिशिएटिव है जो कि आपको इंडिया को ग्लोबल प्लेयर बनाने की दिशा में काम करता है, क्योंकि हमें फ्यूचर में आपको फ्यूचरिस्टिक आपको टेक्नोलॉजी लेके आनी पड़ेगी ना, ऐसा इनोवेशन लेके आना पड़ेगा फ्यूचरिस्टिक, क्योंकि हम ओल्ड टेक्नोलॉजी पर तो इंडिया को बहुत आगे नहीं लेके जा सकते। जो हमारा मेक inindia initiative है और Digital India initiative है, उनको तो हम ग्लोबल लीडर बनाने की कोशिश कर रहे हैं इंडिया को, वो कंप्लीट नहीं हो सकता। तो इसलिए आपके ये क्या डिफरेंट डिपार्टमेंट साथ में आए। अब ये अभी तक देखो यहाँ पे मैं जब पीछे बात कर रहा था, क्योंकि अभी तक इंडिया में कोई भी आपकी टेस्ट बेड फैसिलिटी इंडिया में नहीं थी जो आपके ऑटोनॉमस नेविगेशन जो व्हीकल्स होते हैं उनको टेस्ट कर सके, इवेल्युएट कर सके, उनकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर सके। मगर TiHAN इनिशिएटिव के बाद एक तरह की इंडिया में पहली आपकी ऐसी टेस्ट बेड फैसिलिटी क्रिएट की जा चुकी है जिस पर आपको ऑटोनॉमस नेविगेशन व्हीकल जो होते हैं जो आपके बैटल फील्ड में यूज किए जा सकते हैं और आपके एरोस्पेस इंजीनियरिंग में यूज किए जा सकते हैं और आपके ऐसे हैजार्डस एनवायरनमेंट में यूज किया जा सकता है, उनको यहाँ पर टेस्टिंग की जा सके, उनकी आपकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट किया जा सके, ठीक है। ये एक तरह का आपका कौन सा गैप है जो आप गैप क्रिएट हो गया टेक्नोलॉजी के बीच में, टेस्ट बेड फैसिलिटीज के बीच में, उसको ये फिल करता है, ठीक है। ये कनेक्टेड ऑटोनॉमस व्हीकल्स, यानी कि ये कनेक्टेड ऑटोनॉमस व्हीकल जो आपके जो ऑटोनॉमस व्हीकल्स है आपके टेक्नोलॉजी के द्वारा कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, और या जैसे कि आपके ट्रैफिक सिग्नल्स, आपके साइन बोर्ड्स हो गए, ठीक है, और अदर जैसे रोड आइटम्स हो गए, उनके द्वारा जो कनेक्टेड व्हीकल्स होते हैं, तो उन सब चीज़ों को, जैसे कि आपका आर इंफ्रारेड जो आपके जो RFID, ये मैं इसकी वो भूल गया हूँ, जो आपका गाड़ी पे स्टिकर लगा रहता है, जब आप टोल प्लाजा क्रॉस करते हो तो उससे आपका वो डेबिट हो जाता है, तो उसका RFID शायद उसकी वो है, नाम है। तो उसमें क्या है कि आपका एक तरह से ऑटोनॉमस कनेक्टेड व्हीकल की बात कर रहे हैं, यहाँ पे आपका ये कनेक्ट किया गया है, एक तरह से ऑटोनॉमसली कनेक्ट किया गया है व्हीकल को, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला है connected vehicles use technology to communicate with each other, तो एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए, एक दूसरे से व्हीकल कम्युनिकेट करने के लिए इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक तरह का इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज करने के भी काम आएगा, जिससे कि आपकी सेफ्टी, जो ट्रैफिक की सेफ्टी को आसानी से इम्प्रूव किया जा सकता है।
ठीक है, अगला आर्टिकल हमारा SingleCrystallineScandiumNitride के बारे में है। पहले तो हम पढ़ लेते हैं स्कैंडियम के बारे में। स्कैंडियम देखो क्या है, स्कैंडियम आपका रेयर अर्थ मेटल है, ठीक है, जिसका आपका atomic number 21 होता है, ठीक है, सिंबल Sc है और आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस तरह से है 3d1 4s2, ठीक है। हालांकि हमें इसमें केमिस्ट्री में जाकर घुसने की जरूरत नहीं है, ठीक। तो अब इसकी अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर हेक्सागोनल होती है, जैसे कि आपकी बेंजीन रिंग होती है वो हेक्सागोनल टाइप की होती है, इसी तरह की इसकी स्ट्रक्चर होती है, हेक्सागोनल होती है। और इसका एटॉमिक वेट 44.955 होता है, यानी कि 44.956 कह लो, ठीक है, इस तरह। और फिजिकल स्टेट इसकी होती है सॉलिड। देखो आप यहाँ पिक्चर में भी देख रहे होंगे, ये सॉलिड स्टेट में पाउडरी फॉर्म में, क्रिस्टलाइन फॉर्म में, ठीक है। अगर इसकी सिंबल्स की बात करें तो Sc scandium और नाइट्राइड, नाइट्राइड को N से डिनोट करेंगे, इसमें ट्रिपल बॉन्ड होता है, ठीक है, तो ये तीन बॉन्ड से अटैच होता है इसके साथ, तो ये यहाँ पर दिखाया गया, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, ये तो हमने इसकी स्ट्रक्चर और एटॉमिक वेट के बारे में जान लिया। तो अभी न्यूज में इसलिए आया कि जो Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research जो इंस्टीट्यूट है, जो वहाँ के रिसर्चर्स है, उसने एक नया मटेरियल ईजाद किया है उन्होंने, जिसका नाम है SingleCrystallineScandiumNitride, ठीक है। अब ये इस तरह की कैसी ये रिसर्च है, कितना फायदा पहुंचाएगी और इसने क्या इनोवेशन लेके आई है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। ये जो SingleCrystallineScandiumNitride है, ये क्या करेगा, जो आपकी इंफ्रारेड लाइट है उसको कन्वर्ट कर देगा रिन्यूएबल एनर्जी में। देखिए, अभी तक आपने सुना होगा कि जो आपकी रिन्यूएबल एनर्जी थी उसको हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे थे, ठीक है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे थे। रिन्यूएबल एनर्जी को रोज यूज कर रहे हैं। रिन्यूएबल एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है? हमारी आपकी रिन्यूएबल एनर्जी सन से मिलती है। सन से जो लाइट आती है, हम आपका सोलर पैनल के थ्रू उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, हीट एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। आपकी जो विंड आपकी जो आपकी विंड पावर है वो आपकी रिन्यूएबल एनर्जी है। जो आपकी सी से जो आपकी टाइडल पावर है या टाइडल एनर्जी है, वो आपकी रिन्यूएबल एनर्जी है। इस तरह से आपकी जो आपकी और भी कई सारी एनर्जी है, ठीक, इस तरह का आपकी जितनी भी सारी रिन्यूएबल एनर्जी हम उनको यूज करते हैं किसी न किसी फॉर्म में। मगर आप यहाँ पर सुन रहे होंगे कि इंफ्रारेड लाइट आपकी कन्वर्ट हो रही है किसमें, रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। यहाँ पे अभी तक आपकी हम सुनते थे कि भाई इस लाइट को आपने उसमें कन्वर्ट कर दिया, उसमें कन्वर्ट, क्योंकि हम जो लाइट आती है सन से उसको हम कन्वर्ट कर रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी, मगर यहाँ एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट को हम रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब इंफ्रारेड की वेवलेंथ कितनी होती है, कैसे कन्वर्ट किया जा रहा है, इसके पीछे कौन सा फिनोमिना लगा हुआ है, उसको हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले एक वर्ड है जिसने साइंटिस्ट ने जिस फिनोमिना को यूज करके ये कारनामा किया है, इंफ्रारेड लाइट को रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट किया है, उस वर्ड का नाम, उस फिनोमिना का नाम है पोलैरिटॉन एक्साइटेशन। अब पोलैरिटॉन एक्साइटेशन कैसे आया ये देखो, एक तो होता है वर्ड पोलर, एक होता है फोटोन, ठीक है, और ठीक, तो यहाँ से आपका जो पोलर और फोटोन और इलेक्ट्रॉन, इन सबको मिलकर आपका पोलैरिटॉन बना है, ठीक है। एक्साइटेशन से मतलब है कि किसी कोई भी चीज, जैसे कि आपकी कई प्लेट है, जैसे कि आपकी ये क्या नाम आपकी ये सोलर पैनल होता है, जो सोलर का पहला पैनल होता है उसमें क्या होता है, उसमें आपके मॉड्यूल्स लगे होते हैं, ठीक है, मॉड्यूल्स लगे होते हैं। तो अब उस मॉड्यूल्स पे क्या सनलाइट आके इंसिडेंट होती है, मतलब सनलाइट आके पड़ती है। अब जब सनलाइट पड़ती है, अब देखो जब सनलाइट पड़ती है तो उसमें से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में पहुंच जाता है। यानी कि देखो उससे पहले जब तक सनलाइट नहीं पड़ी थी तो उस इलेक्ट्रॉन में इतनी एनर्जी नहीं थी कि वो निकल के उस वायर के थ्रू फ्लो होना शुरू कर दे, क्योंकि इनसे मॉड्यूल से वायर कनेक्टेड होते हैं, और वायर कहाँ से कनेक्टेड होते हैं, इस एनर्जी को आपका बैटरी से या आपकी जहाँ पे भी आपको बल्ब से या किसी भी चीज़ से कनेक्टेड है, जहाँ पे भी जो भी आपको अप्लायंसेज यूज कर रहे हो। तो ये जो क्या करेगा, आपका मॉड्यूल से जो इलेक्ट्रॉन निकला ये आपका फ्लो करेगा वायर के थ्रू, तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होने लगी। मगर यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये हुआ कि जब तक आपकी इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी नहीं थी तो वो नहीं निकल रहा था, अपनी एक्साइटेड स्टेट में नहीं पहुंचा था, और जैसे ही आपने एक्स्ट्रा एनर्जी दी, सूरज की एनर्जी दी, वो अपनी एक्साइटेड स्टेट में पहुंच गया, यानी कि उसका एक लेवल बढ़ गया। यानी कि अब एनर्जी के लेवल को अगर हम ऐसे ड्रॉ करें तो यहाँ पर कोई एनर्जी है, मतलब ये एनर्जी लेवल है किसी इलेक्ट्रॉन का, ये अभी एक्साइटेड स्टेट में नहीं है, अब इसकी जीरो एक्साइटेड स्टेट है, मगर हमने इसे एनर्जी दे दी, एनर्जी देने से ये एक्साइटेड स्टेट में यहाँ पहुंच गया, तो इलेक्ट्रॉन निकल के अपने सरफेस से बाहर आ गया। तो यही इसमें बोला गया है कि पोलैरिटॉन को आप एक्साइटेड स्टेट में पहुंचा देते हो, एक्साइटेड स्टेट में पहुंचाने के बाद तब क्या होता है आपका, वो एक्साइटेड स्टेट में पहुंच के आपका <clears throat> ये रिन्यूएबल एनर्जी में क्रिएट हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब ये जो है ये कि किस तरह से ये किया गया, ये आपके इसमें टेलर्ड मटेरियल यूज किया गया। टेलर्ड मटेरियल वो मटेरियल होते हैं, देखो वो एक होता है रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल को पहले आप इस फॉर्म में लेके आते हो जिससे कि उसका डायरेक्टली यूज हो सके, है ना, तो उसका पहले रिफाइन किया जाता है। जो रिफाइंड मटेरियल है वो आपके टेलर्ड मटेरियल होते हैं। जैसे कि आपका कोई भी चीज़ है, जैसे कि रेडीमेड कपड़े होते हैं, तो रेडीमेड कपड़े आप अपनी फिटिंग के साइज के हिसाब से आप मॉल में जाते हो पहन लेते हो, तो वो एक तरह से टेलर मटेरियल हो गया आपका। तो इसी तरह से आपके पहले से कुछ रेडीमेड मटेरियल होते हैं, उनको यूज करके लाइट के साथ कपल करके आपका जो <clears throat> Taylor material है उनको जब लाइट के साथ वो कपल होते हैं, लाइट के साथ मिक्स होते हैं, लाइट के साथ यूज किए जाते हैं, तो वो क्या करते हैं आपका इसमें वो पोलैरिटॉन एक्साइटेशन स्टेट में पहुंच जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब जो इंफ्रारेड लाइट है इसकी वेवलेंथ और आप विजिबल लाइट की वेवलेंथ के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखो यहाँ पे जो पिक्चर दिखाई गई है, यहाँ पे पिक्चर आपका पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम दिखाया गया है। यहाँ पे कॉस्मिक रेंज की रेज की रेंज दिखाई गई, gamma rays, X rays, ultraviolet rays, ये आपकी विजिबल लाइट होगी, ठीक है, ठीक विजिबल लाइट होगी। यहाँ पे इसके बाद इंफ्रारेड आ गया, माइक्रोवेव आ गया, रेडार वेव आ गया, रेडियो वेव जिसे आपकी टीवी वेव सब आएगी, और ओ सॉरी टीवी यहाँ ब्रॉडकास्टिंग हुई, ठीक है। तो ये आपकी लॉन्ग वेव आ जाती है, ये आपकी शॉर्ट वेव आती है, ठीक है। विजिबल रेंज से पहले आपकी शॉर्ट रेंज और विजिबल रेंज के बाद आपकी लॉन्ग रेंज स्टार्ट हो जाती है इधर को, ठीक। तो आपने अभी यहाँ पे इस पिक्चर में देखा कि विजिबल लाइट आपकी किसके बीच में, अल्ट्रावायलेट रेज और इंफ्रारेड के बीच में है विजिबल लाइट। और विजिबल लाइट की जो आपकी वो होती है लगभग 400 नैनोमीटर से लेके आपकी 700 नैनोमीटर के बीच में इसकी वेवलेंथ होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे यही बोला गया है कि जो इंफ्रारेड है, इंफ्रारेड यानी infrared is beyond the light range that is visible to human, यानी कि ह्यूमन को कौन सी लाइट विजिबल होगी, ये वाली, यानी कि 400 नैनोमीटर 700 नैनोमीटर, और इसके बाद की जो वेवलेंथ है वो आपकी इंफ्रारेड आपकी वेव्स कहलाती है, ठीक है, इंफ्रारेड वेव्स कहलाती है। इसकी आपकी कितनी होती है, 0.7 नैनोमीटर से लेके आपकी और आपकी 1000 नैनोमीटर तक ये आपकी देखने को मिलेगी जो इसकी रेंज है। देखिए यहाँ पे 0.7, 0.75 से, क्योंकि देखो यहाँ पे ये खत्म हो जाएगा तो इसके बाद स्टार्ट होगी, तो यहाँ पे 0.7 नैनोमीटर से लेकर 1000 नैनोमीटर तक आपको ये इंफ्रारेड की वेवलेंथ देखने को मिलेगी। अब इंफ्रारेड के कौन कौन से सोर्सेज है जहाँ पे इनका यूज होता है, जैसे एमिटर्स में यूज होता है, सेंसर्स में इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, क्योंकि इंडस्ट्री में इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा डिमांड होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में, डिफेंस में, सिक्योरिटी में, एनर्जी में, तो इन मटेरियल्स की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, ठीक है। इसलिए इंफ्रारेड वेव्स की काफ़ी जो ये आपके सोर्सेज होते हैं तो इनकी डिमांड ज़्यादा है, ठीक है। आगे बढ़ते अब जो मैं बोल रहा था पोलरिटॉन आपका एक्साइटेशन, तो पोलरिटॉन एक्साइटेशन कैसा होता है, देखिए आपका यहाँ पे वो इंफ्रारेड वेव्स होगी, इंफ्रारेड वेव्स आपकी इस तरह से वो क्या नाम जो इसका आपका वेवलेंथ है वो इस तरह से फ्लक्चुएट कर दिया आपके एक्सिस पे, ठीक है। तो ये फोटोन आपका इलेक्ट्रिक फील्ड में वो कर रहा है, मैनिपुलेशन कर रहा है, या ये कहिए ऑक्सीलेशन कर रहा है टू एंड फ्रो। तो जब आपका एक्साइटेशन के स्टेज पे पहुंचता है, जो फोटोन आपका एक्साइटेड स्टेट पर गिरा, या किसके साथ कंबाइंड हुआ, एक इलेक्ट्रॉन और एक होल के साथ। देखिए कोई भी प्लेट है, उस प्लेट में आपके इलेक्ट्रॉन होगा, जब इलेक्ट्रॉन को आप एक्साइटेड स्टेट में पहुंचा दोगे तो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर होता है नेगेटिव चार्ज, ठीक है, और जहां से वो निकला वहां पर होल क्रिएट हो जाएगा, तो वहां पर हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो ये आपका एक तरह का डाइपोल बन गया, ठीक है। तो एक तरह का डाइपोल बन गया, जब इसके साथ ही कनेक्ट हो जाता है तो क्लबिंग हो जाती है इन दोनों की, फोटोन की और इसकी इलेक्ट्रॉन और होल का जो कॉम्बिनेशन होता है, इलेक्ट्रॉन होल प्लस आपका फोटोन, तो ये दोनों मिलकर आपका क्या बनाएंगे, पोलरिटॉन बनाएंगे। ये पोलरिटॉन आपका क्या करेगा कि एक्साइटिंग स्टेट में पहुंचने के बाद तो ये जो इसकी रिफ्लेक्टिविटी आपकी मैक्सिमम हो जाती है। तो रिफ्लेक्टिविटी मैक्सिमम होने से ही इसका क्या है कि हम इसे काफ़ी हद तक यूज कर सकते हैं। किसमें, रिन्यूएबल एनर्जी में। रिन्यूएबल एनर्जी में कैसे यूज कर सकते हैं, जैसे आपके छोटे छोटे आपने इक्विपमेंट देखे होंगे जिनमें आप रिन्यूएबल एनर्जी को स्टोर कर सकते हो। जैसे सेंसर्स लगे होते हैं उसमें रिन्यूएबल एनर्जी से वो चलाए जा सकते हैं, स्टोर किए जा सकते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी उनमें स्टोर की जा सकती है। तो उसमें इसी टेक्नोलॉजी का, इसी फिनोमिना का यूज किया जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे कि ये लाइट इंसिडेंट हुई, ठीक है, सिंपल, तो आपकी यहाँ पर रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक, यहाँ पे कुछ एब्जॉर्ब हो जाए, कुछ रिफ्लेक्शन हो गया। यहाँ पे सिंपल इलेक्ट्रॉन के साथ ये एब्जॉर्ब हो रही है, कलेक्ट हो रही है, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आपके एक्साइटेड स्टेट में। मगर जब आपने यहाँ पे उसके साथ ये किया, क्या नाम, इसके स्कैंडियम और आपका नाइट्राइड के साथ, स्कैंडियम नाइट्राइड के साथ जब ये जो आपका पोलर लैटिस है एक तरह का, ठीक है, क्योंकि डाइपोल है, क्योंकि यहाँ पे आपका पॉजिटिव और नाइट्राइड आपका नेगेटिव हो गया, तो इसके साथ जब हो तो टोटल मैक्सिमम लाइट आपकी क्या हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है। तो इस जो लाइट आई उतनी की उतनी लाइट आई और मैक्सिमम उतना ही पार्ट वो चला गया, तो उस जो एनर्जी आपकी रिफ्लेक्ट हुई उसको हम आपका as a renewable energy use कर सकते हैं। तो ये इसमें बोला गया। आगे बढ़ते हैं, अब इसके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। जैसे कि ये हाई एफिशिएंसी होती है क्योंकि एमिट कर सकता है, डिटेक्ट कर सकता है और मॉड्यूलेट कर सकता है इंफ्रारेड लाइट को। ठीक है, तो मॉड्यूलेशन का मतलब है कि कम या ज़्यादा करना, किसी लाइट को कम या ज़्यादा करना। इसलिए इस आपका SingleCrystallineScandiumNitride का यूज बहुत ही ज़्यादा माना जा रहा है। ठीक है, ये यूजफुल है किसमें, सोलर और थर्मल एनर्जी हार्वेस्टिंग में। सोलर और थर्मल एनर्जी हार्वेस्टिंग यही होती है कि आपका जैसे कि इस तरह से इसे पढ़ सकते हैं, डेफिनेशन ऐसे दे सकते हैं कि एनर्जी जो डिराइव की जाती है कहाँ पर, एक्सटर्नल सोर्सेज से, उसको कैप्चर कर लिया जाए और या स्टोर कर लिया जाए कि छोटे से या किसी छोटे से वायरलेस या ऑटोनोमस डिवाइसेस में। जो छोटे और वायरलेस ऑटोनोमस डिवाइसेस होते हैं उसमें एनर्जी को आपका स्टोर कर लिया जाए, एक्सट्रैक्ट कर दे, तो उसको ही बोलते हैं सोलर और थर्मल एनर्जी हार्वेस्टिंग। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे ऑप्टिकल कम्युनिकेशन में इसका यूज, जैसे ये रहा ऑप्टिकल कम्युनिकेशन, या टोटल जो आपका फाइबर ऑप्टिक्स बिछाया जा रहा है, जियो कम्युनिकेशन के द्वारा फाइबर ऑप्टिक्स को बिछाया जा रहा है कि लाइट एक सिरे से एंटर करेगी और टोटल रिफ्लेक्शन की मदद से वो क्या करेगी, ऐसे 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 आके दूसरे सिरे से बाहर निकल जाएगी। तो इसका ही आपका फाइबर ऑप्टिक्स का यूज इसी में ही होगा। इससे क्या होगा कि आपका जो डाटा होगा जितना चलेगा तो दूसरी साइड मैक्सिमम उतना ही डाटा मिलेगा, इससे स्पीड बढ़ेगी और क्योंकि लॉसेस बहुत कम हो जाएंगे। ठीक है, इसमें ये बोला जा रहा है। इसका सिग्निफिकेंस यही है कि कंपेटिबल रहेगा सीमोस के साथ। सीमोस आपका कहाँ पर, कंप्यूटर में, और जो आईसीज होती है, इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, उन मेमोरीज में यूज किया जाता है। ये इंटीग्रेट किया जा सकता है आसानी से ऑन चिप ऑप्टिकल कम्युनिकेशंस में। जो डिवाइसेज होते हैं ऑन चिप चिप्स के को ऑप्टिकल कम्युनिकेशन डिवाइसेस जो होते हैं आपके, उनके अंदर चिप्स लगी होती है, तो उनमें ये आपका इनबिल्ट किया जा सकता है, इंटीग्रेट किया जा सकता है इसको, स्कैंडियम नाइट्राइड को, ठीक है। इसे सोलर और थर्मल एनर्जी हार्वेस्टिंग में भी यूज किया जा सकता है, ये हम पढ़ ही चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला आर्टिकल हमारा BanniGrassland के बारे में। देखिए ये क्यों न्यूज में आया, तो गुजरात जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने ये आपका बोला है कि जो 1000 हेक्टेयर का BanniGrassland है जो कि आपका डिग्रेड हो चुका है टोटली, उसको दोबारा से रिवाइव करेंगे, दोबारा से बसाएंगे। यानी कि किसी चीज़ को रिवाइव करने का मतलब है वो चीज़ वेस्ट हो चुकी है मगर उसे दोबारा से रिक्रिएट किया जाना। तो क्योंकि ये इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि हमने बॉन्ड डिक्लेरेशन को साइन किया हुआ है, उसके अंदर इंडिया है, तो हम उसको फुलफिल करें, उसके डिक्लेरेशन को फुलफिल करें। बॉन्ड डिक्लेरेशन में क्या बोला है कि इंडिया ने ये कहा है, ये वादा किया है कि हम 2030 आते आते लगभग 26 मिलियन हेक्टेयर जो डिग्रेडेड लैंड है इंडिया का, उसको हम रिवाइव कर लेंगे। तो ये बॉन्ड डिक्लेरेशन में इंडिया ने वादा किया हुआ है। अब इशू क्या आ रहा है, इशू ये आ रहा है कि ये जो बॉन्ड आपका BanniGrassland है ये पूरी तरह से ग्रेजिंग की वजह से, जो पशु है वहाँ पे वो ग्रेजिंग करते हैं उसकी वजह से पूरी तरह से खाया जा चुका है। वहाँ पे आपकी एग्जॉटिक स्पीसीज आ चुकी है जो बड़ी खतरनाक है, जिसका नाम है प्रोसोपिस जूलीफोरा। ये एग्जॉटिक ट्री है, ठीक है। इसकी वजह से भी ये वहाँ की जो ये BanniGrassland है उसको नुकसान पहुँचा है। वहाँ पे जो नदियाँ आती थी BanniGrassland में, जो नदियाँ फ्लो होती थी BanniGrassland की तरफ, वहाँ पे डैम बन गए उस नदी पे, और डैम बनने की वजह से वहाँ पर पानी नहीं आता, पानी ना आने की वजह से वो भी क्या जो आपका फील्ड था वो आपका वेस्ट हो गया, डैमेज हो गया। और आपका ड्राउट, सूखा पड़ना, अब सूखा पड़ेगा तो सारी घास जो है सूख जाएगी ना, तो बंजर बन जाएगी ज़मीन, और आपकी सैलिनिटी बढ़ती जा रही है। सैलिनिटी बढ़ने से, सोइल की सैलिनिटी बढ़ने से क्या हो रहा है कि वहाँ का जो ग्रासलैंड एरिया है वो पूरा नष्ट हो गया। देखिए यहाँ पे आप देख रहे हो इंडिया BanniGrassland कहाँ पे, गुजरात के <clears throat> जो गुजरात का बिल्कुल वेस्ट का डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे आप ये भुज के पास देख रहे होंगे, ये रहा BanniGrassland. देखिए आप यहाँ पे कलर में भी देख रहे होंगे पूरा वेस्ट हो चुका है, डैमेज हो चुका है, ठीक है, डेटोरेट हो चुका है। यहाँ पे पहले ये ऐसा था, ये ग्रीन कलर देख रहे हो ना, ये पहले ऐसे था, मगर अब ये पूरा कैसे हो चुका है, ऐसे हो चुका है, बिल्कुल ये आपको ग्रे कलर देख रहे हो। अब इसको हमें रिवाइव करना है। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, इसकी लोकेशन क्या है। हाँ, पहले तो ये जान लेते हैं कि एशिया का सबसे लार्जेस्ट ग्रासलैंड था जो रण ऑफ कच्छ में है, गुजरात में, ठीक है। और इसका यहाँ पर कैसा इकोसिस्टम मिलता है, दो तरह के इकोसिस्टम वेजिटेशन मिलते हैं, एक तो वेटलैंड मिलता है और दूसरा ग्रासलैंड मिलता है। वेटलैंड तो आपने देखा ही था कि जहाँ पर पानी भर रहता है, बहुत सारे पशु पक्षी होते हैं, अन्य जीव जंतु भी होते हैं, उसको आप वेटलैंड बोलते हो। जहाँ एक तरह के एक्वीफर्स होते हैं, बहुत बड़े एक्वीफर्स होते हैं जो आपकी वाटर टेबल को कंजर्व करके रखते हैं, वाटर रिफाइन करते हैं। इसमें बहुत सारी ट्राइब्स आपकी अपनी लिवलीहुड को लिवलीहुड चलाती है और आपकी बहुत सारी ट्राइब सर्वाइव करती है, ठीक है। एक तरह की यहाँ पर BanniGrassland में ये दो टाइप के वेटलैंड्स आपको देखने को, दो टाइप के इकोसिस्टम देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका लो ग्रोइंग प्लांट्स देखने को मिलेंगे, छोटे छोटे, जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे पिक्चर में, जिनका नाम फोर्ब्स और ग्रामिनोइड्स होगा, ठीक है। फोर्ब्स एक तरह का आपका होगा कि छोटी सी थोड़ी सी ऊंची ग्रास जिसके ऊपर छोटे छोटे फूल लगे होंगे, यहाँ पर आप पिक्चर में भी देख रहे होंगे। और ग्रामीनोइड्स आपकी ये वाली ग्रास होगी, ठीक है। दोनों का मिक्स देखने को मिलता है। और आपका हालोफाइल्स, हालोफाइल्स मतलब साल्ट टॉलरेंट, ऐसी आपकी ग्रास, ऐसी घास, ऐसी स्पीसीज जो आपके समुद्र के किनारे होती है, और समुद्र के पानी में तो बहुत ज़्यादा साल्ट होता है, समुद्र के किनारे होती है उस टाइप की ग्रास। जैसा आप यहाँ पिक्चर में देख रहे होंगे ये उगा हुआ है, ये जो आप पिक्चर में फिगर ये देख रहे हैं चीज़ें, ये आपकी हालोफाइल्स है, ठीक है। यानी कि साल्ट लविंग ग्रास या साल्ट लविंग स्पीसीज को हालोफाइल्स बोलते हैं, ठीक है। इस तरह की चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। ये रिजर्व फॉरेस्ट है, यहाँ पे जो आपके फॉरेस्ट ऑफिशियल्स है बाकी लोगों को आने को मना करते थे जब तक कि कोई स्पेशल पर्पज ना हो, ठीक है। और मालधारी ट्राइब्स यहाँ पर रहती है। मालधारी ट्राइब्स आपकी BanniGrassland में इनहेबिटेड करते हैं। मालधारी ट्राइब्स आप पिक्चर में यहाँ पर देख सकते हैं। ये जनरली आपकी जो भेड़ बकरी होती है, शेफर्ड कम्युनिटी होती है, जो कि आपकी भेड़ बकरी को चराते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके जो चीता है उसे रीइंट्रोड्यूस करने की बात की जा रही है, ठीक है। ये था इसके बारे में। अब अगला आर्टिकल हमारा एंथ्राक्स स्पीसीज, वो एंथ्राक्स डिसीज के बारे में, जो कि केरला में फैल रही है। देखिए एंथ्राक्स डिसीज का आउटब्रेक देखने को मिला आपका अरिथ्रापल्ली, जो त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट में है। त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है? केरला में, वहाँ पे इसका आउटब्रेक देखने को मिला। ये कहाँ पे देखने को मिला? जो कैराकस है, कैराकस मतलब डेड बॉडी, वाइल्ड बोर की जो आपके जंगली सुअर है उनमें ये देखने को मिला। यानी कि एक तरह की आपकी जूनोटिक डिसीज है। जूनोटिक डिसीज उसको बोलते हैं जो जानवरों से इंसानों में फैलती है। It is transmissible from animals to human, यानी कि आदमी से इंसानों में फैलती है, आदमी से आदमी, ओ सॉरी, आदमी से इंसानों में, आदमी, ओ सॉरी बहुत गलत बोल गया, ये जानवरों से इंसानों में फैलती है, आदमियों में फैलती है, ठीक है। तो इसको जूनोटिक डिसीज बोलते हैं। जूनोटिक डिसीज किसे बोलते हैं? जो आपकी जानवरों से इंसानों में फैलती है, ठीक है। तो <clears throat> ये अब आगे बढ़ते हैं। एंथ्राक्स ये इन्फेक्शियस डिसीज है। ये आपकी जो किसके द्वारा की जाती है? ये आपका spore forming bacteria. Spore forming, spore मतलब बहुत ही माइन्यूट माइक्रो लेवल पे आपके छिद्र होते हैं, छेद होते हैं, स्पोर्स होते हैं। वो आपके क्या होता है कि आपके सांस के थ्रू आदमी के अंदर घुस जाते हैं, उसके रेस्पिरेटरी सिस्टम में फैलते हैं और फैल जाते हैं, तो वहाँ पे वो डिसीज क्रिएट कर देते हैं, उसको ही एंथ्राक्स डिसीज बोला जाता है। जहाँ पे एक पिक्चर में आप देख रहे होंगे, मान लीजिए आपकी ये बाइट है, ठीक है, आपकी ये बाइटिंग फ्लाई है, इसने आपका क्या किया, आदमी को काट दिया, टिटानस बोल दिया। काटने के पे क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पे दाग हो गया, कट गया, यानी कि जो आपने पिछली पिक्चर में भी देखा होगा कि टिटानस डिसीज, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे पहली पिक्चर में ये वाला, तो इसको कीटाणुस भी बोल सकते हैं, यानी कि कोई ये मक्खी और मच्छर जो भी काट देगा इस तरह का ये घाव हो जाता है तो इसे कीटाणुस बोलते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, तो इसी तरह का यहाँ पे मान लीजिए इसने कट कर दिया तो कीटाणुस हो गया, तो डायरेक्ट ये टच में आ जाए तो तब ये प्रॉब्लम हो जाएगी। या आपके ये इसको गाय भैंसों को या किसी भी जंगली जानवर को इसने काट लिया तो उनको जो इन्फेक्शन हो जाएगा, इन्फेक्शन से जो उनका मल मूत्र होगा वो हवा में फैलेगा, हवा में फैल के जो आपके फिर आदमी उस हवा को इनहेल करता है तो उसमें ये आपका एंथ्राक्स जो स्पोर्स है वो आपके आदमी के रेस्पिरेटरी सिस्टम से घुस जाता है। इस तरह से इसकी साइकिल होती है। तो ये आपका सिलेंडर की फॉर्म में होता है। <clears throat> BECIL जो इसका bacteria का नाम है रोड शेप होता है, यानी सिलेंडर शेप, रोड शेप। तो आप देख रहे हो रोड की तरह है, लंबी रोड की तरह है, ये इसकी पिक्चर है। तो रोड शेप bacteria होता है जिसे बेसिलियस एंथ्रासिस बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपने इसका नाम जाना, साइंटिफिक नेम। अब इसको कौन कौन से नाम से जानते हैं, वूल सॉर्टर्स डिसीज भी बोलते हैं इसको, मलिग्नेंट पस्ट्यूल्स भी बोलते हैं, ठीक है। ये दूसरे इसके नाम है, ठीक है। अब ये क्या है आपका, सोइल्स में ये bacteria देखने को मिलता है। WHO के द्वारा ये हर्बीवोर्स डिसीज है, ठीक है। हर्बीवोर डिसीज वो बोलते हैं जैसे कि आपके पशु पक्षी क्या खाते हैं, आपके हर्बीवोर्स यानी घास वास प्लांट को खाते हैं, तो उसी से फैलते हैं। जो वो मलमूत्र करते हैं उसमें से वो हवा में उड़ते हैं। अगर वो इन्फेक्टेड है पशु या जो भी जानवर है, एनिमल है, तो उससे वो उसके मलमूत्र में आएगा, यानी कि जो उसका वेस्ट होगा उसमें आएगा, उससे वो हवा में फैलेगा, हवा से आदमी में फैलेगा, यानी कि अब वो एक तरह से हर्बीवोर्स एनिमल्स की उससे फैलता है, ठीक है। अब ये जूनोटिक डिसीज है तो हम डिस्कस कर ही चुके हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी डिस्कशन। इस डिस्कशन में इतना ही। Thank you very much for discussion.